कोरोना वाइरिस के संक्रुमन के कारण हुए लॉक्टाउन ने लगबख हर परिवार का बजट हिला कर रख दिया है। इस दोरान अभिभावकों ने स्कूल प्रशासन के खिलाव नारीबाजी करते हुए जबर निरधार फीस वसूलने का आरूप लगाया। कर रहे हैं 1250 के जगे यह देखिए अन्वल चार्ज़ बारा सो पचास के जगे नहोंने 18 सो पे चर्ता दे रहे हैं डवल्लप्मेंट फीस नहीं लगा रहे हैं यह देखिए जादर स्मार्ट क्लास फीस एक्टिवरिटे फीस यह हम हमारे घर में धर्रा रहे हैं कि कौह से इलिग्ते कर रहे हैं सारा किया दो का छार क्वाएं तो इमिल्टी प्रेसर बनारा है कि आप पीस दो पीच्न पीज दो आन्वल चार्जि़ दो आईropel चार्जिस दो, स्मार्ट क्लासेज, एक्टिविटी क्लासेज, आईटी चार्जिस, न्यूस्पेपर चार्जिस, चार्ज़ोर पे लगा के न्यूस्पेपर के भी पैसे हमसे मांगे जा रहे हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत है, हम कहां से लाएंगे इतना पैसा, इसलिए हम सारे अपर प्रकुक्त करें, हम ये गुजारिश करते हैं कि स्कूल मेनेजमेंट हमारी बास सुने, दिल्ली सरकार हमारी बास सुने, हमारी आवास आपके कानों तक पहुंचनी जाये हैं. हम लोग घर पे रहे, हमारे काम सब क्लोज हो गए, जहां पर एडवांसे गए हैं, वो एडवांसे रिवस नहीं आ रहे, जहां पर क्रेडिट दे रखा है, वो लोग पेमेंट करके तयार नहीं हैं, सब लोग इस समय एक एकनौमी में बहुत बुरी तरह से हिट हैं, ये अरव लोग अभी किसी भी तरीके से एक सपोर्ट करवाएं और पेरेंस को इमेडियेरट। स्कूल परिसर के बाहर अभिभावकों के प्रदरशन पर कूल प्रशासन ने भी अपनी प्रतिके आदी है। स्कूल की पधाना चार्या ने अभी भावकों के सभी आरूपों को निराधार बताया है जून जुलाई हमने इनसे सिरफ ट्यूशन फीज चार्ज करी है उसके अलावा ऑगेस्ट में हमने क्यूंकि देखे डिपार्टमेंट आफ एड्यूकेशन का 18 एपरिल का एक और है जिसमें उन्होंने का है कि जब लॉक्टाउन खुल जाता है तो स्कूल बाकी चार्जेस बा और अब बासे का देखे इसमें कोई दोराय नहीं है कि करो नाकाल के दवरान हर किसी का आर्तिक बजड़ बिकड़ गया है एसे में बच्चों की पढ़हाई और फीज को लेकर अविभावकों में चिंता और परिशानी होना लाज़मी है झाल